राधे राधे दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? मैं आशा करती हूँ आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे, खुश होंगे और स्वस्थ होंगे।
मैं शाम के साढ़े पाँच बज रहे हैं और मैं बना रही हूँ चाय स्कूल से आके। लक्ष्य को भी मैंने खाना खिला दिया। लक्ष्य की तो पता ही है आपको जो है खाना स्कूल में खा के आते हैं। फिर मैं जब पाँच बजे आती हूँ, मैं भले टिफ़िन रख जाती हूँ, पर लक्ष्य जो है हाथ नहीं लगाते। लक्ष्य को मैंने जो है खाना खिला दिया। आज मैंने तुरई की सब्ज़ी, देखो ये देखो नंगे पुंगे घूम रहे हैं, कपड़े भी नहीं चेंज करे। अभी मैं करवाती हूँ उनको। आज मैंने तुरई की सब्ज़ी जो यहाँ गिलकी बोलते हैं वो बनाई थी, तुरई की सब्ज़ी, रायता, रोटी, तो लक्ष्य को तो खिला दिया। अब मैं चाय पी रही हूँ। चाय में मैं जल्दी में जो है चीनी डालना ही भूल गई, तो चाय पी रही हूँ। उसके बाद जो है आज मेरी फ्रेंड विनीता जो है उनके कोई रिश्तेदारी में शादी हुई है, तो जो नई दुल्हन आई है, बारात गई थी, तो वो जो नई दुल्हन आई है वो उन्हीं के घर में उतर रही है। तो बोलती है खुशबू जल्दी से आ जाओ, मेरी थोड़ी सी हेल्प करा देना। तो मैंने कोचिंग के बच्चों को वर्क दे दिया है और मैं फटाफट चाय पी के उनके घर होके आती हूँ और जो भी काम लगेगा मेरे से, जो भी हेल्प लगेगी मैं उनकी करा दूँगी। मेरी दोस्त है तो इतना तो बनता ही है। तो मैं फटाफट चाय पी के उनके घर जाती हूँ, नई दुल्हन को जो है लेती हूँ और जो भी रस्म रिवाज होते होंगे वो करवाती हूँ और उसके बाद फिर मैं अपना वापस आती हूँ।
तो दोस्तों, जैसा कि मैंने बताया है कि मुझे जाना है, तो वही मैं चाय पी रही हूँ। जल्दी जल्दी में मैं चाय बना रही थी तो मैं चीनी डालना ही भूल गई थी, तो मैंने दोबारा से चाय चढ़ाई और उसमें थोड़ी सी चीनी डाली। अब मैं पी के उनके घर पहुँच चुकी हूँ और मैं देख रही हूँ कहाँ है। मैं अंदर से घुसती चली आ रही हूँ, बाहर से अंदर, और ये कहीं दिख नहीं रही है। फिर पता चला कि जो है पूजा की थाली लगाई जा रही है, जो नए दूल्हा दुल्हन आएँगे उनकी पूजा आरती की जाएगी। ये रिश्ते में जो है दूल्हा दूल्हा जी जो हैं उनकी मौसी लगती हैं दूर से, जैसे भी होगा वो। तो दुल्हन सीधा अपने घर में ना जाके यहाँ आएगी और यहाँ पर थोड़ी देर रेस्ट करेगी, खाएगी पिएगी, थोड़ा सा आराम करेगी। उसके बाद जो है वो अपनी ससुराल जाएगी। फिर वहाँ के जो रीति रिवाज होते हैं वो निभाए जाएँगे, जो भी पूजा पाठ होती है वो की जाएगी। तो रिलेटिव होने के कारण इनके यहाँ आना हुआ है और मैं भी अपनी फ्रेंड होने के कारण इनके घर आई हूँ इनकी हेल्प करने के लिए कि दूल्हा दुल्हन आए हैं, भाभी अकेली हैं, खाना पीना सारा कुछ। हालांकि बहुत सारी चीज़ें तो भाभी ने खुद ही तैयारी करके रख ली थी खाना पीना। तो नए दूल्हा दुल्हन जो कि राम सीता की जोड़ी होते हैं, राधा कृष्ण की जोड़ी होते हैं, अपने घर में आना, उनका आगमन होना अच्छी बात होती है, बड़ी बात होती है कि जो है दुल्हन जो लक्ष्मी रूप है वो अपने घर अपन बुला रहे हैं, उसके शुभ चरण अपने घर में पड़ रहे हैं। इस समय दोनों श्री राम जी का और सीता जी का प्रतिरूप होते हैं। तो मेरी फ्रेंड जो है दूल्हा दुल्हन की आरती पूजा करते हुए, हल्दी कंकु लगाते हुए, नज़र उतारते हुए उनको अंदर लेंगी और वही उनका खाना पीना जो रहेगा वो सारा कुछ चलेगा इनका। और साथ में ही एक उनकी रिश्तेदार रिलेटिव टोटल तीन चार लोग आए थे, तो उन सबका खाना पीना सारी चीज़ें देखने के लिए। और इसी में फिर मैं भी आई थी क्योंकि मैं जो है वहाँ ऊपर कोचिंग पढ़ा रही थी। मेरी फ्रेंड ने बुलाया मुझे कि आ जाओ, थोड़ा काम है, तो मैं जो है दौड़ी चली आई और बच्चों को वर्क दे के आ गई थी। और एक जो मेरी बड़ी लड़की है मतलब कोचिंग में, वो उसको बोल दिया था कि मैं बस दस पंद्रह मिनट में आती हूँ, तब तक तुम देख लेना। तो मेरे कोचिंग के बच्चे बहुत ही अच्छे हैं, वो थोड़ा सा कर लेते हैं एडजस्टमेंट। मैं वैसे कभी हॉलीडे करती नहीं हूँ, कभी लीव नहीं करती हूँ किसी भी तरीके से, तो फिर जो है बच्चे कर लेते हैं एडजस्ट। तो आप देख रहे होंगे कि दुल्हन बैठ चुकी हैं आराम से, थोड़ी देर उनको आराम करना करने देते हैं और चाय नाश्ता खाने पीने का इंतज़ाम करते हैं। बेचारी पूरी रात नेक चार में ही लगे रहे होंगे और वेदी पर बैठना रहता है, वही सात फेरे, वही सात वचन, सारी चीज़ें चलती रहती हैं, रात भर का जगना। तो जो है थोड़ा थकावट तो होती ही है, नए लोगों के बीच में आई है और हम लोग भी नए ही हैं, किसी को कहाँ कौन जानता है। लेकिन ठीक है, अब मैं भी आगे आगे करके सारा काम अपनी फ्रेंड के साथ करवा लेती हूँ। मेरी फ्रेंड भी मेरी बहुत हेल्प करती हैं हर स्ट्रीम में, हर क्षेत्र में, चाहे कुछ भी पूछ लो, चाहे कुछ भी बोल दो, तो फिर मैं तो कहाँ पीछे रहूँगी। तो ये जो है थोड़ी सी ऑरेंज वाली कोल्ड ड्रिंक पिला दी है दूल्हे राजा को, उनकी मौसी पिला रही हैं। बाकी और जी, और भी जो लोग आए हैं उनको भी दुल्हन को थोड़ा आराम करने के लिए बोल दिया था। आप थोड़ा सा ठंडा ठंडा ice cream sorry cold drink पिएँगी तो अच्छा लगेगा। और अब ये खाने की थाली मैंने लगा दी है, भाभी पूड़ियाँ सेक रही हैं, पापड़ सेक रही हैं। खाने में भाभी ने मटर पनीर की सब्ज़ी और खीर बनाई थी और गुलाब जामुन, पापड़, पूड़ी, सारी चीज़ें। तो वही मैं थाली लगा रही हूँ चार लोगों के लिए, वो चारों लोग खा लेंगे, थके हुए हैं। और बाकी फिर अपने घर जाएँगे तो फिर वही नेक चार में सबको लगना ही है। तो मैं फटाफट खाना लगा के और जो भी काम है उसे निपटा के फिर मैं मेरे घर आ जाऊँगी, क्योंकि मेरे बच्चे जो हैं वेट कर रहे होंगे। साथियों, मैंने खाना तो परोस दिया था सबको, पर पूड़ी देने का और जिसे कितनी लेनी है, कैसे क्या करना है, मैंने भाभी को भेज दिया था। मैंने कहा आपके रिलेटिव हैं, आप अटेंड करिए, मैं पूड़ियाँ सेक देती हूँ, क्योंकि मुझसे क्या बोलेंगे, क्या कहेंगे, क्या लेना है, क्या नहीं लेना है, और आप थोड़ा प्रेशर करके खिलाएँगी स्नेह प्रेम से तो वो लोग और खाएँगे। मैं तो मुझे कौन जानता है। तो फिर मैंने पूड़ियाँ सेकना स्टार्ट कर दिया था। अब क्या है कि सारा काम निपट गया है, दुल्हनों ने और दूल्हे ने और जो दो लोग एक्स्ट्रा थे उन्होंने भी खाना खा लिया है। थोड़ी देर बातें हो रही हैं। अब हम लोग थोड़ा चिल करने की कोशिश कर रहे हैं, माहौल को थोड़ा हल्का कि दुल्हन जो है अपना घर छोड़ के आई है तो थोड़ा हँसी मस्ती मजाक कर लेते हैं, उसको थोड़ा अच्छा फील कराते हैं। उसके बाद फिर जो है अपने घर तो जाना ही है।
ये दोस्तों रात का समय का वीडियो है, वो शाम के समय का था, करीब पाँच, साढ़े पाँच छः बजे के समथिंग का। तो वो बोल रही थी कि खाना खा लो, लेकिन मैंने मना किया था क्योंकि इस समय खाना कौन खाता है तो उन्होंने थाली भर के भोजन भेज दिया था। तो हम लोगों का हो गया था और ये नेक्स्ट डे की वीडियो क्लिप है, पनीर की सब्ज़ी बन रही है, चावल है और सारी तैयारी चल रही है। और मैं ये आपको दिखा रही हूँ कि आज लक्ष्य ने टिफ़िन का खाना बिल्कुल भी नहीं खाया। ये एक छोटा सा टुकड़ा कोना तोड़ा होगा बीच से और ये देख रहे होंगे आपके रात में जो भाभी ने गुलाब जामुन भेजे थे वो भी मैंने टिफ़िन में रख दिए थे। इस लड़के का मैं क्या करूँ, ये इसने खाना ही नहीं खाया और जो है बहुत ही परेशान करते हैं बच्चे, पूरा टिफ़िन जैसे का तैसा वापस चला आया। तो बोलते हैं, मैंने कहा शाम को क्या खाओगे अब तुम? तो बोलते हैं कल की जो पनीर की सब्ज़ी थी मुझे वो बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगी थी, आप अपने हाथ से बनाइए, मैं वही पनीर की सब्ज़ी खाऊंगा और जो है मेरा मन है। तो मैंने भी कहा कि बच्चे ने सुबह से कुछ खाया नहीं, टिफ़िन का भी नहीं खाया है और जो है मैं बना देती हूँ। तो मैं फटाक से जाके पनीर लेके आई, मटर लेके आई, तो मैंने एक तरफ पनीर की सब्ज़ी बना दी है, चावल बन रहे हैं और मैं रोटी सेक रही हूँ। अब उनको गरम गरम खाना दूँगी तो वो खा लेंगे। लक्ष्य हमारे बहुत ही परेशान करते हैं खाने के मामले में। तो इस तरीके से दोस्तों मेरी आज की ये वीडियो क्लिप थी, ब्लॉग था। प्लीज़ आप चैनल को लाइक करें, शेयर करें, जो भी नए जुड़े हैं वो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें और मुझे सपोर्ट करें। Thank you, thanks for watching, bye bye.